Hello friends, welcome back to my channel. आप सभी लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो देखो ये तुराई है, आज तुराई का सब्जी बनाऊंगी, तुराई पोस्तो। तो कल बाज़ार से लेकर आई थी, तो इसीलिए देखो काट कर लेती हूँ पहले। तो आज तो जल्दी खाना तो बना लिया, चावल तो, और ब्रेकफास्ट भी कर लिए हैं। तो आज हम लोग का जो mahua ped है, आप लोगों को तो पहले दिखा दी थी, तो सब पत्ता सूखी पत्ता लेकर आ रहा था वैसे। तो आज तो mahua गिरने का समय भी हो गया है, तो कल से गिर रहा था, कल थोड़ा ही गिरा था, तो आज थोड़ा ज़्यादा है। तो देखते हैं कितना गिरते हैं। तो पहले ये सब्जी बना लेते हैं, फिर उसके बाद mahua ka ped के पास जाऊंगी। तो पहले ये सब कट कर लेती हूँ। देखो तुराई भी काट लिया है, आलू भी काट लिया है। तो हम लोग झींगा बोलते हैं और तुराई भी बोलते हैं। तो देखो ऑयल डाल दिया, ऑयल तो गर्म हो गया, इसमें पाँच फोड़न और कच्ची मिर्ची डाल दिया है। तो अभी देखो आलू और कटी हुई तुराई डाल दिया है। तो ये अभी सॉल्ट थोड़ा सा देकर अभी फ्राई कर लेती हूँ कुछ देर के लिए। तो अभी इधर उधर करके कुछ देर के लिए ढक देती हूँ। तो इसमें तो पानी निकलता है, तो देखो पानी तो ख़त्म हो गई है, अभी टमाटर डाल दिया है। तो ये भी थोड़ा सा गलने के लिए टमाटर ढक दिया है। तो देखो बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है तुराई के साथ, तुराई आलू और टमाटर एक साथ मिक्स हो गया है। थोड़ा पानी डाल दिया है क्योंकि ये झोल थोड़ा झोल झोल बनेगी, तो इसीलिए इसमें हम लोग चावल खाएंगे, तो इसलिए थोड़ा झोल ही बनेगी। और ये देखो ये पोस्तु है, तो पेस्ट कर लिया है, तो ये अभी इसमें डाल देते हैं। चलो देखती हूँ कितना दूर हुआ है। तो देखो बहुत ही अच्छे से उबर रही है। अभी देखो डाल दिया है पोस्तु पेस्ट किया, तो अभी अच्छे से मिक्स कर लिया है, थोड़ा ढक देती हूँ। तो देखो अभी पूरा हो गया है ये तुरई आलू की पोस्तु, बहुत ही अच्छा। तो अभी ये भी उतार देती हूँ। तो एक बार अब आप लोगों को दिखा देती हूँ कितना अच्छा हुआ। देखो तुरई आलू की पोस्तु बहुत ही टेस्टी लग रहा है, तो अभी से बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो चलो तो उतर दिया है। अभी देखो बर्तन सब है, सो अभी बर्तन को सब धो के आऊँगी डोबा से, जल्दी जल्दी धोकर आती हूँ। तो देखो सब बर्तन धो लिया है, तो अभी रख देती हूँ। तो चलो अभी तो जाना है mahua ka ped के पास। तो देखो ये बड़ा बड़ा झूड़ी लेकर आया, इसमें देखो आ, कूल था, तो ये इधर रख दिया है धूप में सूखने के लिए। तो ये जो बड़ा वाला झूड़ी लेके जाऊंगी और छोटा वाला ये झूड़ी भी ले लिया। तो बहुत ही धूप है इसलिए ढक लिया है। तो चलो तो देखो मैं आ गया mahua ka ped के पास। देखो तो बहुत ही ज़्यादा गिरते हैं, इस बार ज़्यादा नहीं गिरे। आप लोग को दिखा दिए थे पहले ही mahua ka ped जो फूल है ज़्यादा नहीं हुए हैं, आप लोग अगला वीडियो पे देख पाएंगे। तो देखो थोड़ा ही गिरे हैं। ये जो mahua ka full है, अगले साल में ज़्यादा mahua ka full हुए थे, तो इस साल थोड़ा कम ही होगी। हर साल में एक जैसा नहीं होते हैं ये mahua ka full. तो देखो तो इतना सा गिरा है, तो ये सब अभी सब गिन लेते हो जल्दी जल्दी करके। तो देखो तो मैंने दो बड़ा बड़ा, एक तो बड़ा झूड़ी लेकर आया, एक तो छोटा। मैंने सोचा थोड़ा ज़्यादा गिरे हैं तो इसीलिए। तो आज तो पहला दिन है mahua फूल गिरने का। तो देखो तो ये जो छोटा वाला झूड़ी आप लोग देख रही हो, आज इतना ही होगा, ये झूड़ी पूरा भर जाएगी। और जितना दिन बढ़ते जाएगी उतना ही ये mahua गिरने का ज़्यादा होते रहेगी। तो चलो पहले सब गिन लेते हैं जल्दी जल्दी करके। ये जो mahua ka full है इसमें से बहुत ही रस निकलता है, बहुत ही मीठा है, इसमें बहुत पीठा भी बनता है, मालपुआ पीठा सब कुछ ही। तो देखो दोनों हाथ से मैं मिल रही हूँ, दोनों हाथ से बहुत ही जल्दी हो जाता है और ऐसे ही आसानी से ऐसे हो जाता है दोनों हाथ में। तो देखो इधर हो गया, फिर मैं उधर चली गई। तो ऐसे करके जितना सारा mahua ka full है सब ऐसे करके जल्दी जल्दी गिन लेते हैं। तो देखो ये mahua ka full ज़्यादा नहीं गिरे हैं। आप लोग को तो पहले ही बताइए कि ये अगला साल में ज़्यादा गिरे थे ये mahua ka full, इसलिए इस साल में ज़्यादा नहीं गिरेगी। नहीं तो जब गिरते हैं ये mahua ka full इतना अच्छा लगता है, ये mahua ped का नीचे पूरा भरा रहता है, तो पूरा चारों तरफ ऐसा ये ऐसा हल्दी हल्दी जैसा लगेगी, पूरा mahua से भरा रहता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसीलिए देखो जल्दी जल्दी और उधर देखो ये पत्ता भी उधर रख दिया है, एकत्र करके रख दिए थे। तो आज मैं नहीं लेकर जाऊंगी, कल मैं लेकर जाऊंगी। आज ऐसे ही आ, सब लेकर जाती हूँ। ये mahua ka full अकेले में तो नहीं होगा, तो अच्छा से बनना पड़ेगा। जो ये पत्ता है सूखी पत्ती, तो दोनों से नहीं होगी। कल दादी भी आएगी तो दोनों मिलके ये सब अच्छा से बांध के मैं लेके जाऊंगी। तो आज ये सभी लेके जाऊंगी। इतना सारा mahua ka full देखो पूरा भर गया है, तो और थोड़ा है पूरा भर जाएगी। तो चलो आप लोग को दिखा देती हूँ एक बार कितना सारा mahua फूल हुआ है। तो देखो ये नहीं तो ये बड़ा वाला जो झूड़ी लेकर आया ये भी भर जाता है, तो इस बार तो नहीं भरा है। तो देखती हूँ कल भी कितना सारा गिरते हैं। आज तो इतना सारा गिरे हैं। ये छोटा वाला जो झूड़ी तो ये ही भरा है। तो चलो अभी तो हो गया है, अभी घर की तरह जाती हूँ। तो अभी तो घड़ी की साढ़े ग्यारह बज रहा है, नहीं तो ज़्यादा mahua गिरते तो बहुत ही बहुत देर तक यहीं पर ही रहता है, एक दो बजे ऐसे जाते हैं। तो थोड़ा गिरे थे इसलिए जल्दी में आ गया है घर में। और दादी देखो इधर बैठा है। चलो ये छत पर अभी मिला देती हूँ जो mahua ka full लेकर आई हूँ। तो दादी बोला कितना मिला है, तो वही देखो दादी को दिखाया। तो चलो अभी छत पर ये सारा जो लेकर आया mahua तो यहीं पर मिला देती हूँ। ये सूखने के लिए धूप मर ऐसा देना पड़ता है, तो इसीलिए देखो सब डाल दिया, अच्छे से फैला देती हूँ चारों तरफ ताकि अच्छे से सूख जाए। तो ये अच्छे से जब सूख जाएगी तो हम लोग ये स्टोर करके रख देते हैं। तो देखो अच्छे से मिला रही हूँ। ये अच्छे से सूखने के लिए दो चार दिन लगेगी, तो ऐसे ही पर ही छत पर ही ऐसे रहेगी जितना दिन नहीं सूखेगी। तो देखो अच्छे से फैला दिया है, इतना सारा mahua था। तो चलो अभी नीचे में तो देखो ये जो बड़ा वाला झूड़ी ये सब रख देती हूँ। तो बहुत थोड़ा थक गई हूँ, थोड़ा बैठ लेती हूँ। तो इधर उधर इधर करके पूरा mahua सब गिन लिया, तो थोड़ा थक गई हूँ, थोड़ा बैठ लेती हूँ। उसके बाद मैं नहाऊंगी, थोड़ा पानी भी पी लेती हूँ। दादी बोल रहा है और किसी का गिर रहा है कि नहीं उधर में। यहीं पे हम लोग का गांव में सभी लोगों का ही mahua ka ped है बहुत ही।
हम लोग तो छः सात है mahua ka ped, तो सब अभी नहीं हुए हैं mahua, तो ये mahua ही पहले हुए हैं, तो इसलिए वो सब नहीं दिखा, वो तो अभी नहीं हुआ है। तो ये जो सामने का तो ही हुआ है। तो देखो मैंने तो नहा लिया है रेस्ट करने के बाद, तो अभी हम लोग लंच कर रहे हैं। तो देखो ये जो किया है तुरई आलू की पोस्तु और ये पालंग साग की फ्राई जो हम लोग डेली फ्राई करते हैं और खाते हैं। तो चलो जल्दी जल्दी लंच कर लेते हैं। बहुत ही भूख भी लग गई, बहुत ही सुबह तो खाई थी और फिर चली गई थी सब खाना वाना बना के, तो थोड़ा भूख भी लग गई है, तो जल्दी जल्दी खा लेते हैं। ये जो तुरई आलू की पोस्तु बनाए बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही टेस्टी हुआ है और बहुत ही सिंपल बनाए हैं, बहुत ही कम ऑयल में, और पोस्तु भी ज़्यादा है, पोस्तु का अभी तो रेट भी ज़्यादा है, तो इसलिए थोड़ा ही ऐसे पेस्ट करके लगा दिए हैं, तो इसी में बहुत ही अच्छा लग रहा है। आप लोग भी ऐसा कम में बहुत ही जल्दी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं ऐसे तुरई आलू की पोस्तु। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो इतना तक ही है। तो आज का वीडियो आप लोग कैसी लगी है, अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा, और हाँ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप लोग बहुत बहुत खुश रहे।